Hello and welcome to HallRoomKitchen.com. आज मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ 766 स्क्वायर फीट Carpet areas के spacious 2 BHK flats with 2 balconies जो कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं Bhumkar Chowk Wakad लोकेशन पे। ये एक न्यू लॉन्च प्रोजेक्ट है जहाँ पे सिर्फ 2 BHK flats construct किए जा रहे हैं। करंटली दो towers को लॉन्च कर दिया गया है। दोनों ही टावर ग्राउंड प्लस 11 स्टोरीड के रहने वाले हैं। हर एक फ्लोर पे सिर्फ 4 कॉर्नर फ्लैट्स यहाँ पे दिए गए हैं। टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स की अगर मैं बात करूँ तो सिर्फ 84 नंबर ऑफ फ्लैट्स ही यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। पोजीशन के बारे में बात करूँ तो आपको दिसंबर 2023 में इसका पोजीशन मिल जाएगा। एमिनिटीज़ के बारे में बताऊँ तो आपको सारी स्टैंडर्ड एमिनिटीज़ यहाँ पे दी हुई है। और, अ, अगर मैं बात करूं बजट की तो अगर आपका बजट 68 से 72 लैक्स के बीच में है तो आप इस प्रॉपर्टी को डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। देखिए, दोनों ही टावर मिला के सिर्फ 84 नंबर ऑफ यूनिट्स ही यहाँ पे अवेलेबल है जो इस मंथ एंड तक डेफिनेटली सोल्ड आउट हो जाएंगे। आपको अगर ये प्रॉपर्टी पसंद आती है तो आप हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कांटेक्ट ज़रूर करें। साथ ही डिस्क्रिप्शन में हमने हमारी WhatsApp की लिंक भी दी हुई है, उसे क्लिक करके आप हमारे साथ सीधे WhatsApp पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं मैं उन्हें बताना चाहूँगा, हम लोग हमारे चैनल, अ, HallRoomKitchen.com YouTube चैनल के ज़रिए आप तक पुणे की बेस्ट प्रॉपर्टीज़ लेके आते हैं और हमारे वीडियोस के ज़रिए आप तक सैम्पल फ्लैट के टूर एंड एक्चुअल फ्लैट के टूर्स लेके आते हैं। तो अगर आप पुणे में प्रॉपर्टी देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए अब 766 Carpet area के 2 BHK का सैम्पल फ्लैट टूर जल्दी कर लेते हैं। तो चलिए सैम्पल फ्लैट का टूर करते हैं। 766 स्क्वायर फीट का ये सैम्पल फ्लैट है और सारे जो फ्लैट्स इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट में वो सारे ही फ्लैट 766 स्क्वायर फीट के ही रहने वाले हैं। कुछ इस तरीके का आपको डोर हैंडल एंड डोर की फिनिशिंग मिल जाती है फ्लैट के साथ ही। और आपको एक, अ, आपको प्रॉपर ट्रेडिशनल लॉक भी लगाना है तो उसके लिए भी एक, अ, यहाँ पे दिया हुआ है प्रोविजनिंग और एक नॉर्मल लॉक भी यहाँ पे आप इसे लगा सकते हैं। आइए, आप जैसे ही फ्लैट में एंटर करते हो आप सीधा लिविंग एरिया में एंटर कर जाते हो। लिविंग एरिया की साइजिंग अगर मैं बताऊं तो 15.7 बाय 10.6 साइज़ का आपको लिविंग एरिया प्रॉपरली मिल जाता है। इस तरफ डाइनिंग एंड किचन एरिया आपको अलग से मिलता है, तो लिविंग एरिया आपको अलग से 15.7 बाय 10.6 साइज़ का properly living area rectangular shape में आपको मिल जाता है। आपको जैसे मैंने बताया हर एक फ्लोर पे सिर्फ चार कॉर्नर फ्लैट्स ही दिए गए हैं, तो हर एक फ्लैट के बाहर आपको सफिशिएंट स्पेस मिल जाता है जहाँ पे आप अपना प्रॉपरली शू रैक वगैरह बना सकते हो। इनफैक्ट कुछ फ्लैट्स के लिए तो आपको डेडिकेटेड एक सेपरेट प्राइवेट लॉबी भी मिल जाती है जिसके साथ आप अपने फ्लैट में एंटर कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके का आपको लिविंग एरिया है। लिविंग एरिया में जो हम लोग वॉल बना रहे हैं जो किचन एंड डाइनिंग को सेपरेट करता है वो एक्चुअली यहाँ तक रहने वाला है, लेकिन इस वॉल के लिए हम लोग फ्लेक्सिबल है। आपको चाहिए तो आप ऐसा कुछ इस तरीके का इंटीरियर भी लिविंग एंड किचन के बीच में बना सकते हो। मल्टीपल जगह पे आप अपना टीवी का सेटअप कर सकते हो, या तो आप चाहे तो इस तरफ कर सकते हो, या फिर इस तरफ भी एक जो वॉल है यहाँ पे कर सकते हो, या फिर इस तरफ आप अपना टीवी यूनिट का सेटअप कर सकते हो। और जिस तरीके का आपको सोफ़ा सेटअप करना है उस तरीके का आप सोफ़ा सेटअप यहाँ पे आराम से कर सकते हो। लिविंग को लग के कंपलसरी इस तरफ आपको कवर्ड बालकनी मिल जाती है। बालकनी की अगर मैं साइजिंग बताऊँ तो 10.6 बाय 5 साइज़ की आपको स्पेशियस बालकनी लिविंग के साथ मिलती है, जो प्रॉपर ऊपर से कवर्ड मिलेगी आपको। तो आप देख पा रहे होंगे काफ़ी बढ़िया बालकनी लिविंग के साथ आपको दी गई है। एंड यहाँ पे स्लाइडिंग डोर्स ना देते हुए आपको फ्रेंच डोर दिए हुए हैं ताकि आप अपना लिविंग जो है उसे एक्सटेंड भी कर सकते हो। इवनिंग में अगर आप बाहर चाय वगैरह या फिर वर्क फ्रॉम होम वगैरह कर रहे हो तो उस हिसाब से ये काफ़ी अच्छे फ्रेंच डोर्स आपको बालकनी के साथ यहाँ पे मिल जाते हैं। आइए नेक्स्ट चेकआउट करते हैं डाइनिंग एरिया को। तो यहाँ पे डाइनिंग एंड किचन दोनों एक साथ मिल जाते हैं आपको। साइजिंग की बात करूँ तो आपको 15.1 बाय 8 साइज़ का किचन प्लस डाइनिंग एरिया कुछ इस तरीके का मिल जाता है। ये काफ़ी अच्छी यूटिलिटी है। आप यहाँ पे जो भी चीज़ें कुक करते हो वो आप इमीडिएटली यहाँ पे सर्व कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा dining space and kitchen space आपको यहाँ पे प्रॉपरली मिल जाता है। एल शेप का आपको यहाँ पे प्लेटफॉर्म मिल जाएगा कुकिंग वगैरह करने के लिए। कुछ इस तरीके के आपको टाइल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, आप प्रॉपरली देख पा रहे होंगे। मल्टीपल स्विच बोर्ड्स पहले से दिए हुए हैं ताकि आप अपना microwave, oven, mixer grinder properly रख पाओ उस हिसाब से। यहाँ पे एक और स्विच दिया है ताकि आप अपना जो है वाटर प्यूरीफायर ऊपर इंस्टॉल कर पाओ, और यहाँ पे आपका सिंक आ जाएगा जहाँ पे आप अपने यूटेंसिल्स वगैरह वॉश कर सकते हो। आ जाइए ड्राई बालकनी को चेक करते हैं। एनक्लोज ड्राई बालकनी आपको यहाँ पे मिलती है कुछ इस तरीके की, जहाँ पे इनलेट आउटलेट एंड एक स्विच दिया गया है ताकि आप अपना वॉशिंग मशीन यहाँ पे या फिर इस तरफ प्रॉपरली इंस्टॉल कर पाओ, उस हिसाब से यहाँ पे प्रोविजनिंग दी हुई है। चलिए नेक्स्ट बेडरूम्स को चेक करते हैं। आ जाइए। डाइनिंग एरिया से जैसे ही आप आगे आते हो तो आपको इस तरफ फर्स्ट बेडरूम मिलती है। काफ़ी स्पेस यहाँ पे भी मिल जाता है आपको। यूजुअली छोटा सा पाथवे मिलता है जिससे आप अपने बेडरूम्स को एक्सेस करते हो, लेकिन यहाँ पे काफ़ी रूमीनेस यहाँ पे महसूस होती है। आइए फर्स्ट किस बेडरूम को चेक करते हैं। आ जाइए।
11 बाय 10 साइज़ का किड्स बेडरूम आपको प्रॉपरली मिल जाता है। काफ़ी सफिशिएंट स्पेस है, आप प्रॉपरली यहाँ पे स्टडी टेबल भी लगा सकते हो, बेड इंस्टॉल कर सकते हो और यहाँ पे वार्डरोब भी आराम से लगा सकते हो। उतना स्पेस आपको इस पर्टिकुलर बेडरूम में मिल जाता है। इसके साथ ही आपको काफ़ी बड़ी विंडो भी दी गई है बेडरूम के साथ फॉर गुड वेंटिलेशन। आप यहाँ पे देख सकते हो, अच्छे वेंटिलेशन के लिए अच्छी साइज़ की विंडो भी दी हुई है। आइए नेक्स्ट चेक करते हैं कॉमन वॉशरूम को। आ जाइए, इस तरफ आपको कॉमन वॉशरूम मिल जाता है। Proper fit and finish Jaquar के आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। काफ़ी रिच क्वालिटी के आपको यहाँ पे टाइल्स दिए हुए हैं, sanitary ware and plumbing ware यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। काफ़ी स्पेशियस ये जो है कॉमन वॉशरूम आपको मिल जाता है। यहाँ पे बेसिन है, बेदिंग स्पेस है और यहाँ पे आपको कमोड स्पेस कॉमन वॉशरूम में मिल जाता है। आइए अब मास्टर बेडरूम को चेक करते हैं। आ जाइए, मास्टर बेडरूम की साइज़ अगर बताऊं तो 12 बाय 11 साइज़ का अच्छे डिसेंट साइज़ का आपको मास्टर बेडरूम दिया हुआ है। मास्टर बेडरूम में एक साइड पे आपको अटैच्ड वॉशरूम मिलता है और इस तरफ आपको अटैच्ड बालकनी दी हुई है। बालकनी की साइज़ की बात करूं तो 12 बाय 4 साइज़ की स्पेशियस बालकनी, अगेन जो ऊपर से प्रॉपरली क्लोज्ड है एंड विथ फ्रेंच डोर्स आपको यहाँ पे बालकनी मिल जाती है। काफ़ी स्पेशियन, स्पेशियस 12 बाय 4 साइज़ की ऊपर से प्रॉपरली कवर्ड बालकनी यहाँ पे बेडरूम के साथ भी मिल जाती है विथ फ्रेंच डोर्स। तो मास्टर बेडरूम के साथ इस तरफ आपको अटैच्ड मास्टर वॉशरूम मिल जाता है। यहाँ पे प्रॉपर बेसिन स्पेस है, कमोड स्पेस है और यहाँ पे आपको बेदिंग स्पेस प्रॉपरली मिल जाता है। अगेन टाइल्स के फिट एंड फिनिश काफ़ी रिच एंड कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी रिच यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो कुछ इस तरीके का 766 Carpet एरियाज़ के 2BHK Flats यहाँ पे अवेलेबल है। उम्मीद करता हूँ आपको ये सैम्पल फ्लैट पसंद आया होगा। अगर आप 766 Carpet एरिया के 2BHK Flats Wakad में ढूंढ रहे हैं जिसका पोजीशन नेक्स्ट ईयर दिसंबर 2023 तक मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे 2BHK जो फ्लैट्स हैं उसके साथ आपको दो अटैच्ड बालकनीज मिल जाती है, एक कंपलसरी लिविंग के साथ एंड एक कंपलसरी आपको बालकनी मिल जाती है मास्टर बेडरूम के साथ। टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स मैंने जैसे आपको बताया सिर्फ 84 ही है। तो अगर आपको ये प्रॉपर्टी पसंद आई है तो आप हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे जल्दी से जल्दी कॉन्टैक्ट ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. और भी बहुत सारे प्रॉपर्टी रिलेटेड वीडियोस हमने हमारे चैनल पे अपलोड करके रखे हुए हैं, आप अगर उन्हें चेक करना चाहते हैं तो आप इन बटन्स पे क्लिक ज़रूर करें।